आज हम बनाएंगे सर्दियों के मौसम में ज़बरदस्त यूनिक veg paratha. सर्दियों के मौसम में आलू के पराठे हों या वेज पराठे हों, लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो ये आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आयशा, आप सभी का welcome है cooking with ApS में। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सबसे पहले हमने यहाँ पर पराठे के लिए आटा गूंद लेना है। तो तीन कप हमने आटा ले लिया है। गेहूं का आटा है जिससे हम रोज़ रोटियां बनाते हैं। थोड़ा सा हमने नमक ऐड कर दिया है और एक बड़ा चम्मच रिफाइंड तेल। सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अगर आपको ज़्यादा आटा लगे तो आपको ज़्यादा गूंद लेना है। हमें इतने ही आटे की ज़रूरत थी, इसलिए हमने तीन कप का इस्तेमाल किया है। फैमिली के हिसाब से कम ज़्यादा आप आटा गूंद सकते हैं। वेज पराठे हों या आलू के पराठे हों, इसके लिए आटा जो हम लगाएंगे एकदम सॉफ्ट लगाना है। इससे हमारे पराठे बहुत सॉफ्ट बनकर तैयार होते हैं। लेकिन जो हम प्लेन रोटी बनाते हैं उसके लिए हम थोड़ा सा गीला आटा रखते हैं, उतना ज़्यादा हमें गीला रखना नहीं होता है। अब इसे रेस्ट करने के लिए साइड में रख देंगे। अब हम पराठे के लिए फिलिंग तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए हमने दो बड़ा चम्मच तेल ऐड कर दिया है, ज़ीरा ऐड किया है एक बड़ा चम्मच, एक छोटी चम्मच अजवाइन, हींग दो पिंच ऐड किया है, कलौंजी एक छोटी चम्मच। सभी को अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद एक मीडियम साइज़ का प्याज ऐड कर दिया है। इसे मसलते हुए ऐड करेंगे और इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो veg paratha जो हम बनाने वाले हैं एकदम अलग और यूनिक तरीके से बनाने वाले हैं। इसमें आपको कोई तरह की झंझट नहीं होगी, बहुत ही आसानी से आप इस पराठे को बना सकते हैं। तो प्याज को पूरी तरीके से हमने फ्राई नहीं किया है, जैसे ट्रांसपेरेंट हो जाए तो यहाँ पर चॉप्ड किया हुआ गोभी यानी फूल गोभी जो होता है उसे ले लिया है। ये तकरीबन एक कप है। इस फिलिंग को हम ज़्यादा क्वांटिटी में बनाने वाले हैं, इसलिए हमने ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आपको कम बनाना है तो आप कम भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कम ज़्यादा अपने पसंद के मुताबिक कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमने गाजर ले लिया है एक कप और एक कप शिमला मिर्च। ये दोनों डालने के बाद यहाँ पर हमने मूली ले लिया है एक कप, इसे डाल देंगे और इसे चलाते हुए फ्राई कर लेंगे हाई फ्लेम पर। अगर इस तरीके से veg paratha आप भी बनाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। और इस तरीके से अगर हम जो बनाते हैं तो सब्जियों का जो पानी है, मॉइस्चर है, वो पूरे तरीके से सूख जाता है। तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर का जो पानी है काफ़ी अच्छे से सूख चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे मटर। तो यहाँ पर डेढ़ कप मटर हमने चॉप्ड कर लिया है चॉपर बॉल में। अगर आपके पास चॉपर बॉल नहीं है तो आप इसे मिक्सर जार में डालकर सिर्फ एक से दो बार चलाना है, इस तरह से चॉप्ड करना है। आपको इसका पेस्ट नहीं बनाना है, क्योंकि पराठे में जाने के बाद अगर हम पराठे तैयार करते हैं उसके बाद मटर बहुत अच्छे से गल जाता है। अब मटर का भी एक्स्ट्रा पानी अच्छे से सूख जाएगा, इस तरीके से हम भून लेंगे तो।
ये देखिए, आप देख सकते हैं सभी सब्जियों का पानी अच्छे तरीके से सूख चुका है। उसके बाद यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ का आलू हमने बॉईल किया हुआ डाल दिया है। आलू को बॉईल करने के बाद हमने अच्छे से इसे मैश कर लिया था। अब इस पॉइंट पर डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू हम इसलिए इस्तेमाल करते हैं जो सब्जियों में बाइंडिंग है वो आलू की वजह से आता है। तो अगर हम पराठे बनाते हैं तो हमें ज़्यादा मुश्किल नहीं होती है आलू का इस्तेमाल करने से। आलू को डालने के बाद हमने पाँच मिनट के लिए पका लिया है। अब इसमें हरा धनिया और हरी मिर्च ऐड कर देंगे। हरी मिर्च हमने पाँच बड़ी साइज़ का लिया है, बारीक कट कर लिया है। हरा धनिया हमने आधा कप लिया है। इस पॉइंट पर अब हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर जो हमने लिया है, आधी छोटी चम्मच हल्दी है, एक छोटी चम्मच भुनी हुई ज़ीरा का इस्तेमाल कर रहे हैं, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, एक बड़ा चम्मच चाट मसाला और नमक पसंद के मुताबिक। सभी चीज़ों को डाल दिया हमने। अब यहाँ पर एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी ऐड कर दिया है, जो हमारे पराठे के अंदर बहुत अच्छा फ्लेवर लेकर आता है। अच्छे से इसे अब हम मिक्स कर लेंगे। तो आपने देखा कि हमारी सब्ज़ी भी अच्छे से पक चुकी है, इसका पानी भी पूरे तरीके से सूख चुका है और सारे मसाले डालने के बाद हमने इसे पाँच मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पर पका लिया है। और ये मिक्सचर जब तैयार हो जाए उसके बाद गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर देंगे। अब इसे हम ठंडा कर लेंगे। गरम अगर फिलिंग होगी तो पराठे अच्छे से हम बेल नहीं पाएंगे, तो अच्छे से फिलिंग को ठंडा कर लेना है, उसके बाद ही पराठे बनाना शुरू करेंगे। तो ये ठंडा हो चुका है। अब आटा हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए आटा भी एकदम परफेक्ट तरीके से तैयार हो गया है, फूल चुका है। एक बार इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसकी हम लोई तोड़ लेंगे। तो पराठे आलू के जो होते हैं या फिर वेज पराठे होते हैं, थोड़ा मोटा बनाया जाता है ताकि उसके अंदर जो फिलिंग हो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में हो। लोई जो हमने किया है, जो प्लेन रोटी होती है उससे थोड़ी सी बड़ी है। अब इसके अंदर हम फिलिंग भर लेंगे। अब फिलिंग अपने पसंद के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। कुछ लोगों को कम पसंद होती है तो कुछ लोगों को ज़्यादा फिलिंग वाले पराठे पसंद आते हैं, लेकिन इसे सिल अच्छे से हम करेंगे ताकि इसके अंदर की जो फिलिंग है वो बाहर ना निकले। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम लोई तैयार कर लेंगे सारी फिलिंग भरकर पराठे के लिए, और सिल अच्छे से करेंगे, इस बात का ख्याल रखना होगा। तो इसी तरीके से जितना भी लोई है पराठे के लिए तैयार कर लेंगे। अब जो हम पराठे बेलेंगे उसे बेलना इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले उंगलियों की हेल्प से हम चारों तरफ से फैला लेंगे। अगर हम उंगलियों की मदद से चारों तरफ पहले फैला लेते हैं और उसके बाद हम पराठे को बेलते हैं तो ऐसा करने से जितनी भी फिलिंग है वो किनारी तक फैल जाती है। डायरेक्ट हम बेलन से बेलते हैं तो फिलिंग बीच में रह जाती है, किनारी तक नहीं जा पाती है।
इस वजह से पराठे खाने में ज़्यादा टेस्टी नहीं लगता है, क्योंकि फिलिंग किनारी तक नहीं होती है, सिर्फ सेंटर में होती है। तो ये देखिए, हमने यहाँ पर पराठे को बेल लिया है और आप इसका थिकनेस देख सकते हो। ये देखिए कितना मोटा है। बस इसी तरीके से आपको बेलना है। अब इसे हम सेक लेते हैं। तवा गरम करने के लिए हमने पहले से रख दिया था। काफ़ी अच्छे से तवा गरम हो चुका है। एक तरफ अच्छे से सिक जाए उसके बाद रोटी को हम पलट लेंगे। अब इसके ऊपर तेल अप्लाई करेंगे। तो अगर आपको देसी घी पसंद है तो आप देसी घी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर हमने रिफाइंड तेल का इस्तेमाल किया है और सरसों के तेल में भी आप इसे सेक सकते हैं। अगर आलू के पराठे या वेज के पराठे बना रहे हों और आप सरसों का तेल का इस्तेमाल करना है तो सबसे पहले तेल को अच्छे तरीके से गर्म कर लेना है। उसमें से एकदम धुआं आना चाहिए और उसके बाद फ्लेम को ऑफ कर देना है। तेल को थोड़ा ठंडा कर लेना है। उसके बाद आपको इस पॉइंट पर अप्लाई करना है। ऐसा करने से आपके पराठे काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार बनते हैं और इसके ऊपर कलर भी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो ये देखिए, बातों ही बातों में हमारे पराठे भी तैयार हो गए हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं इसके ऊपर कितना अच्छा कलर आया है। इसी तरीके से सारे पराठे हम तैयार कर लेंगे। वैसे तो इसे हम सिंपल तरीके से खाने वाले हैं, लेकिन ये टमाटर की चटनी के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। हरा धनिया की चटनी के साथ भी इसे आप सर्व कर सकते हैं या फिर आप इसे दही के रायते के साथ सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए, हमारे पराठे सब तैयार हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर जो कलर आया है कितना परफेक्ट तरीके से आया है। तो इस तरीके से आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हमें उम्मीद है कि आप लोगों को ये पराठे बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। ये देखिए, आप किनारी देख सकते हैं। इसे हम तोड़ कर दिखाते हैं। चारों तरफ किनारी में फिलिंग अच्छे से जा चुकी है। अगर आपको भी veg paratha पसंद है तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए। वेज पराठे बनकर रेडी हो चुके हैं। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।